शाजापर जिला मुख्याले पर इसित कमर्दी पुरा में 70 साल पुरानी ट्रेचिंग ग्राउन को लेकर अविवाद उत्पन होने लगा है शासन की नियाव अनुसार ट्रेचिंग ग्राउन रहवासी लाकों से 2 किलोमेटर दूर होना चाहिए लेकिन करीब 70 वर्षों से शाजापुर जिला मुख्याले का कच्रा गर्टचिंग ग्राउन वाड नमबर 9 कमर्दी पुरा में स्थित है कई वर्षों पूर से ही इसके आसपास रहवासी लाका है और रहवासी के अनुसार कच्रे में फेल रही बदबू से ये लोग परिशान रहते हैं वही हवा के साथ कच्रा उड़ कर इनके घरों में गुच आता है साथी बारिश में कच्रे से निकलने वाला पानी जमीन में जाकर इनके पेजल इस्तरोतों में मिल जाता है जिनके इनके परिवार की अधिकतर लोग आए दिन बड़ी बड़ी बिमारियों से ग्रसित होते हैं लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई परेशान होकर रेवासियों ने ट्रेचिंग ग्राउन पर शहर का कच्रा डालने आये वहानों को अपनी ग्रफ्त में ले लिया सुचना मिलने पर नगरपाली का सीएमों मोके पर पोचे और लोगों से चर्चा की और आश्वासन दिलाया कि दिवाली से पूरे यहां से कच्रा पूरी तरह से खत्म कर दिया जाएगा वहीं लोगों का कहना है कि कई बार इस तरह की बात नगरपाली का द्वारा की गई पर कोई कारेवाई आज तक नहीं हुए इस बार क्या वाकई में वाड करमाक नो कमर्दी पुरा कच्रा मुक्त हो पाएगा शाजाबूर से सोनू पर नहीं अदिकरी आता है कि दो मेने मटवा तूँ अभी आए ये करें कि दिवाली ते कटवा दूँआ उसके बाद नो कोई सुनुआ ही नहीं और दूसरा अदिकरी आ जाएगा यह प्रदी परषण दाज में हैं और इसका यह समझे के 15 किलों मिटर दूर है शीर से और हमारे वाट में डल रहा पूर शेर का 29 वॉयक्त ड़ आघ के बदवू आती है और बदवू आने के बदवू आने के बदवू आने के बदवू आने के वाद जो इसके नंदर तरल प बच्चा नहीं पानी है उसकी वेसा हमारे बच्चे और यह पिमार हो रहा है और यहां पर हमारे वार्ट में कम सहां पांस ते छे लोग जो सम दमें और